आज कॉंग्रेस के हालत देखिए कॉंग्रेस के पुराने नेता एक एक करके इनको छोड़ कर जा रहे हैं जिनों ने कभी इनके साथ आने का इराजा किया था वो भी इनसे भाग रहे हैं कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड आतंगवाद और अलगाववाद को बढ़ावा देने का है एक परिवार के महमेपसी कॉंग्रेस अर्यान अभी वोई आल है आज अपने इतिहास के सबसे दयनियत दौर से गुजर लही है इनके नेता से अपना एक स्टार्ट अप नहीं समल रहा ये लोग देश शमालने का सपना देख रहे हैं आज कॉंग्रेस के हालत देखिए कॉंग्रेस के पुराने नेता एक एक करके इनको छोड़कर जा रहे हैं जिनोंने कभी इनके साथ आने का इराजा किया था वो भी इनसे भाग रहे हैं हास्तिती ये हैं कि कॉंग्रेस के पास अपने कारकरता तक नहीं बचे हैं जहां कॉंग्रेस सरकार में हैं वहाँ इनसे अपनी सरकारे भी नहीं समल रही है आज हिमाज चल में लोगों को वेतन और पैंशन देने तक में मुश्किले आ रही हैं करनाटका में विकास की योजराओ पर भी कॉंग्रेस सरकार काम नहीं कर पा रही हैं भाई और बैनों कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड क्या है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड देश की आदे से अधिक आबादी को दसकों तक छोटी छोटी जर्रोंतों से दूर रखना का है तरसाने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड सिर्फ एक परिवार के हित को देश और देश वाश्यों के हित से उपर रखने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड इतिहाद के सबसे बड़े गोटालों का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड आतंकवाद और अलगाववाद को बढ़ावा देने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड सेना और सैनी जोनों को कमजोर करने का है ये बातें याद रखनी जरूरी है क्योंकि आज भी कॉंग्रेस की टीम वही है नेता वही है नियत वही है और उन सब की निष्ठा एक ही परिवार के लिए है तो नीती भी तो वही होगी जिसमें लूट है ब्रश्चाचार है बरबादी है साथियों कॉंग्रेस सोचती है कि सत्ता में रहना उसका जन्मसी ददिकार है इसलिए गरीब का ये बेटा जब से पी एम बना है ये एक के बाद एक मेरे खिलाब साजी से करते जा रहा है लोगों ने एक और संकल्प लिया है और जन्ता जनार्दन कह रही है आप लोग कह रहे है जिसने जिसने तिन सो सत्तर हटाया जिसने तिन सो सत्तर हटाया उस बीजेपी का टीका तीन सो सत्तर सिटों से होगा